गुद मॉर्णिंग एवरीबन गुद मॉर्णिंग सर कैसे हो तुम लोग चल तो कल हमने आइसोमेरिजम कम्प्लेट किये रहे मतब कम्प्लेट नहीं वा था अधूरा ही रह गया था कहानी राइट तो हमने स्क्वायर प्लेनर जो फोर लेगेंड के साथ उसका जी आई हमने आज हम लोग सिक्स लिगेंड के साथ देखें जिसमें छे लिगेंड होता है ऑप्टाइट हो तो कल की बाद या देना तुम्हें हाँ या ना एक दूसरे के आप जित है यह भी सेकेंड और पोर एक दूसरे का पोजित है इसको बोलते हो 180 डिग्री हां या ना राइट और यहां पे भी यह 12 और 14 यह सेम साइड यह 90 डिग्री हो गया हां या ना या ना तो यह 90 डिग्री हो गया तो यह 90 डिग्री बोले तो यहां पे देखो ना यह वाला यह पाड़ अच्छा यह 90 डिग्री यह भी 90 डिग्री और यह भी क्या है 90 डिग्री हां या ना राइट तो तो ये तुमारा क्या होगा? सीज होगा. क्या होगा? 1, 4, 1, 2, 3, 2, 3, 4, ये क्या है सीज है? आया ना? अब यही सेम, देखो यहां पे, सेम हा? ध्यान देखो. बच्चों, ये मेटल है? देखो यहां पे, यहां पे भी लिगेंड है, ये भी लिगेंड है, ये भी, ये भी, ये भी. और इस बार मेटल में, लिगेंड कितना है बच्चा? कितना है? ना? छे हैं है, ना? ना? तो अब यहां पे क्या होताब? चलो इस पे नयम्ठी कर ज Поэтому, यह पे नम्ठीकियाद करतो यहां पे नयम्ठीकिक कर दो देखो. यह वान है, यह 2 है, यह 3, यह 4, 5, 7. क्या मुझे इसमें से डिखे रांब के इस कोई प्षा? वो गो गया और त्री यह क्या होगा तो बस इसमें पहले प्रांस पहले करो काम खतर राइट अब बगल का वान टू वान शिक्स टू थ्री पोर यह सब क्या होगा सीज होगा तो सीज के लिए वही नंबरape 12 लेलो 16 लेलो तो मैं continue नहीं लिखना हूँ वही 23, 34, 56 तो ये क्या होगा सीज बोले तो क्या है 6 Kayn या न? पड़ इस आपंद लिएन कितने है इसमें 6 6 Alright अब इसमें हम छे वाले में भी जी आई देखेंगे, क्या देखेंगे, जी आई के साथ इसमें हमें, क्या मिलेगा, ऑप्टिकल आईसोमर भी मिलेगा, क्या मिलेगा, ऑप्टिकल आईसोमर, कल हमने डिसकस किया था, नॉन सुपर, इम्पॉसिबल, मिलर इमेज, हाँ या ना, डी और वाट एल चलो तो यहां पर देखो बच्छा यह पाड हमने कंप्लीट कर लिए यह वाला पाड देखो यहां पर मैं दिखा तो पहले तो यह रप कर दूमें यह रप कर दूमें शुरुआ इसकी कहानी से देखो यहां पर इसके अंदर जैसे की बच्छू यह मैटल है हाँ या ना अब अगर मैंने यहां पर पहला फॉर्मोना लिया मैटल के साथ A6 एक जैसे सब लिएंड होंगे तो क्या उसमें GI exhibit होगा नहीं होगा कल भी हमें देखा था A4 हाई या ना metal के साथ A4 और A6 वाले में exhibit नहीं होगा जिया अगर मैं metal के साथ मतलब मतलब को बार ले लिया और A6 मतलब CL 6 हो गया तो इसके अंदर एक्जिबिट नहीं होगा क्योंकि सबके सब लिगेंड एक जैसे है चलो मेटल के साथ A5 ले लो और एक B ले दो तो A5 और B में भी एक्जिबिट नहीं होगा ध्यान देना शुरुवात कहांसी होगा सब तो शुरुवात होगा बच्चा ध्यान देना शुरुवात होगा मेटल के साथ A4 और क्या हैगा B2 A4 B2 अब इसमें G.I.E. बनेगा इसमें G.I.E. बनेगा चलो दिखाता हूं मैं तुमारे को यहां पे बच्चा यहां पे मैं कोबारिट ले लेता हूं ध्यान देना राइट और यहां पे बच्चा यहां पे मैंने अमोनिया ले लिया यहां पे भी मैंने क्या ले लिया अमोनिया और यहां पे भी मैंने ले लिया अमोनिया ध्यान देना बच्चा और यहां पे अमोनिया और यहां पे मैंने दो सील ले लिया क्या ले लिया यहां जाना बच्छा यह कोबार्ट के साथ और यहीं पे इसी के अंदर यहां पे मैंने क्या रखा कोबार्ट जाना बच्छा इसमें यह अमोनिया बोले तो यह कोबार्ट मेटल वाला फॉर्मॉला ह ऑगया, एक जैसे लिगेंट कितने हैं, अमुनिया के चार है और दो क्या इवी टू है, आया ना, समझ रहा हो ना मेरी बात, तो कोबाल्ट और अमुनिया यहां पे कितना हो गया, दो हाया ना, अब यहां पे, यह पे यहां से हटा के, इसके आपोजिट में लेका, आप इसका फ़िए दो钱 आएका तो वहिए है नाइमrictल और और म Bengal. मैंने दो डाइग्रम द्रे किया हो और राया है कमा मुझे इसमें कोणु कह और कोणु का समीठ सीज सीमिली。」 कलोगा पहला है ये एंए और ये दू ब सुधि है चलो बता हो एंजने। बच्छा सेज और ये को देखो ना ये सीयल है ये सीयल है इस पेर को देखो ना दोनों इक दुस्छरे की क्या है आप दुस्छा के ले बच्छु ये क्या होगा और ये सीयल पासूइ पहले इप्षम्पल कर और अब इसका अधर गहते हैं जिसे कि यह example सभी को समझ मैं समझा क्या अब यहाँ पे देखो यह type हो क्या अब मैं वापर से ले रहा हूँ metal और A A4 B2 को मैं split करूँगा तो यह B और C बन जाएगा क्या बन जाएगा? A4 B C अब एक CL को मैं क्या करता हूँ? इसको मैंने चेंज कर दिया और इसके जगह मैंने लिख दिया तो यह BR हो गया और यह BR हो गया तो भी यह हुआ यह ट्रांस और यह क्या होगा? तो देखो एक यहाँ से कितना exhibit हुआ है इसके structure दो और इसके भी कितने हुआ है? दो को यहां से पहरा है और यह दूसरा दो फॉर्मिल यहां पे इसमें बाइडेन टेंड का इग्जामपल घा क्या दिखाता हूं लुट अधिन का मतलब क्या होता है यह ज पर देख रहे हो यह यह वह वह बिखेंड को यह यह मुझे करने की जोते क्या मुझे देख हो इंसी शी तो CS2, NS2, NS2, तो shortcut में यहन को यूज़ करते हैं, समझ रहा हो ना, वो bite and tend है, तो वो दो side cover करता है, चीज़ तो मैं द्रॉम करके दिखा जेता हूं, यहां पर, यहां पर, यहां पर, यहां पर, यह देखो, कोबर्ड, ठीक है, अब यहां पर, तुम देखोगे, देखो, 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 अच्छा, यहां पर, यह वाला एक जगह आपके उपाई किया, और एक यह जगह देखो, देखो, दो जगह ले लिए, यहां पर, यहां पर, यहां पर रख दो, यहां पर, एक सेल यह जो एक सील इदर रख दो और एक एन तुमारा यहां पे रख दो यहां पे तो अब यह इधिलिन डायमन इधिलिन डायमन क्या हो गया एक दूसरे क्या अपोजित हो गया अब यही इसको उठाग इधर रख दो तो क्या हो जायेगा समझ रहे हो एक साइड में रख दो यह सबी पो समझ में आया है मतलब यह पर वैंले दगों यह दिखाया कुमारे को यह जान मुझ के दिखाए कि यह इ assumptions ind at यह एक्षर में इनस ट्व रहता है डोंतWow में सा यह से अश्टू से अपर यहां पर वी क्या हर साहिए अस तरह आपर तो यह और करते हैं इस को बंद में PP करते हैं इस एंग के जगह पर हम ऑग्जलेटों की यूज कर सकते हैं ऑग्जलेटों भी आएगा ऑग्जलेटों इदर और इसको उठा के रख दो दो तो बन गया सीज और बन गया प्राइब दूसरा स्ट्रक्चर डॉक कर दिए मुझे नहीं ना तो यह क्या यह पार्ट सभ आया ना A4 B2 A4 BC और फिर थर्ड वाला क्या हो गया मैटल ए ए ए मतला बाइध इंटेंड ए डबल ए और यहां पर क्या कर दिया B2 क्या कर दिया और भी एक्जम्पल बढ़ेंगे वह इंट्रेंस में देखेंगे यह बोर्ड वाई जिता बोर्ड में है तो उसको हम पहले कव पर करते समझ गया ना यह सो नो चलो नेक्स एग्जांपल बच्चा तो यह हो गया यह कहानी हमारी हो गई राइट यह क्या यह वाला पार्ट कतम हो गया राइट ओके तो अब नेक्स से और यह आएट अप्टिकल आइसोमर में आते हैं यह व्या आते हैं ऑप्टिकल हमने जोमेटर कल्येस और नो लिवह रोकेते राइट एंड या धाया ना नॉन सुपर इंपोसिबॉल मिरर इमेज्ज और एक दूसरे गा मिरर इमेज दिखाएंगे तो क्या होगा optically और अगर mirror image नहीं दिखाएगा जो क्या होगा optically समझ रहे हो ना हाया ना तो बच्छा diagram में draw नहीं करूंगा यह वाला optical isomer है देखो मेरे ठाल से दिख रहा होगा तुमारे को clear to clear हाँ मैं पता दे तो यह formula क्या है मेर्कल है a a thrice a a मतलब same ligand है आया ना तो यह a thrice वाला type का यह क्या है formula दिया होगा तो यह a मतलब यहां पर इनोनर क्या लिया है इधलिया है तो देखो डोनर से यहां पर अगर इसका हम डाइग्रम रॉक करेंगे तो यह ऐसा बनने वाला है देखोगा यह कैसा बनेगा यह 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 य अब यहां पर हमने इतली डायमाइन को प्लेस कर देखो यहां पर इस तरह से यह तो इस तरह से और यहां पर भी यह इस तरह से और यहां पर भी यह क्या कर दिया हमने यह यहां पर भी क्लेस कर दिया अब यहां पर तुम देखो यह वाला इयन यहां पर मैंने रख दिया और यह वाला Ehren कहां पर रख दिया यहां पर और यहां भी Ehren कहां पर रख दिया है क्या है जो हम पर एंकर में बहे तो आई स्थके सबक्रा कुछ है वाई है टालेल हा सब radios क्यों है तो यह एक दूसरे का mirror image दिखा रहा है, तो यह क्या हो गया बच्छा, non-super-impositive, और यह optically क्या होगा, active होगा, क्या होगा बच्छा, optically active, यही है, देखो, यह diagram मैंने ऐसा rocker के दिखा, ताकि थोड़ा और भी easy हो गया, समझ रहा मेरी बाद, हा या ना, right, कोई doubt बच्छा, no doubt क्या हो गया, यह एन है बच्छा, यह एन, इथिलिन डायामाइन है, आया ना, right, तो उसी तरह से यहां पे देखो, यह यहां पी दूसरे example लिया है, ए, एक के जगा पे, यह देखो, यहां पे, यह मेटल है, और ए, एट्वाइस कर दिया है, क्या कर दिया है, और क्या ले ल ने लिया है, इन्होंने CLCL रख दिया, क्या रख दिया, CL, और इधर भी क्या रख देंगे, CLCL, तो देखो, यहाँ पे देखो, तुम यहां पे भी CLCL रख कर सको, यहां पे भी, चेंज हो रहा है ना, rotation, आया ना, और उन्होंने ऐसा रखा है, तो CLCL, CLCL एक दूसरे का क्या ह अगर अगर इसी चीज को अगर तुम देखोगे जाग देना बच्चा इन्होंने क्या किया है अगर मैं यहाँ पे CL CL रख दिया तो कोई प्रॉब्लम है यह होगे ना अगर मैं यहाँ पे CL CL रख दिया तो कोई प्रॉब्लम है क्या है हो गया ना हो गया वाई सेम चीज तो है है हाया ना समझ एऊ ना अब यही पे देखो उन्होंने क्या किया एक और भी यह उन्होंने यूस्ट किया एक्जामपल यहां पे राइट यह देखो यह अब यहां पे पोबाल रख्था राइट बट इस बार उन्होंने क्या किया यह को यहां पर बच्चा राइट यह यह इन इदर है और यह इन कहां पर है इदर है अब मुझे बता इसका मिररी में मेंस करेंगे तो क्या होगा ओप्टिकली इन आक्टिव है यह थाली और यह रइट और बी टूबट यह रहिए लेफ्ट रॉटेसण होना चाहिए सब्सक्राइब करेंगे यह वाले में अगर करेंगे यह वाले में तो पॉसिबली नहीं यह चीज उदर जाएगा तो क्या होगा फाइनली वह कंपोंड क्या होगा क्या मेरी बात सभी को समझ में आ गए हाँ या ना तो यह कंपोंड बच्चा क्या होगा अप्टिकली इन है वह बाता लगे कि यह इसको तुम बोल सकते देखको इसमें सीज और ट्रांज भी दिखाया है क्या दिखाया है यह वाला यह वाले था तो सीज देखको डी और यह ब इसके पहले जो किया थे हमने तो यहां तक यह वाला एक्जाम यह हमने अलड़ी कर लिए इसमें डी और लग आएगा और सीज और ट्रांज भी आएगा समझ के एट्वाइस बिटू में मतलब हमें आप्टिकल आइसोमेरिजम भी मिल रहा है और क्या मिल रहा है जी आई भी मिल रहा है तो इस पार्ट में कोई डाउट है किसी फी जी को है इस कॉसरट मे कोई डाूट है यह क्लियर हुआ सभी को तो इक्जाम के लिए तुम cliche यह पढ़ना और यह आजयांप यह आजह करना रइट टो वाले लिगंड में A2 B2 1 फिर E2 PC yes or no दो ऑन दो है पैक्जम और कि एने स्री कितने हैं दो दो अमोनिया और साथ में दो कि दो अमोनिया दो सील और एक प्लैटिंग भाइस इस प्लैटिंग हाया ना छे वाले लिगेंट में आये हमने फिर कितना क्या कहां से शुरू हुआ एक फॉर्मूला यह आधकना फिर एक फॉर्ट बीसी फिर उसके बाद एट्वाइस बीटू और एट्वाइस बीसी भी और जरूत नहीं जितना है उतना ही करना आपने हाया ना और इसी के अंदर हमने एट्राइस देखा तो एंट rights में हमें ल्डी और यही अ और बीटू में हमें अधी और एल भी अमने निकाला दी और ल्वी और ली हमने निकाला और वी और साथ में किया निकाला तर यह तक है चलो नेक्स बच्छा यह ओंगया स्टीडियो का पार्ट यह क्या हो गया स्टीडियो पिक्चर अभी स्टॉप्च्रल आइसोमेड यह बहुत इंपॉर्टेंट है तुम हर बार के पेपर में उठा के देख लो यहां से भी एक क्वेशन है ना वन माक के लिए तू माक के लिए बार बार पूछा जा रहा है समझ कोई भी मतलब लिए में तो सी भी कर सकता है मतलब बोथ आटमस आविं लोग पर ऑफ एलेक्टों और बोथ आविए वाट बोथ आटमस आविए वाट तेंदेंसी तो फॉर्म वांड विद मैंटर इंग्जांपली बताया था सचिन स्टीड थायो साइन ना सचिन ने सुना तो इसी को बोलते हैं लिंके जाइसमेड़ में क्या होगा कि मैटल इक्जांपल भी देखा था था है एंसे बॉन्डंडिट कोबल्टेट फिर को से आया ना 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 तो यसितर से देखो यहां पे पर इस ट्रॉक्शनला तुम टेक्स्ट्बुक से ही पॉइंट तो पॉइंट और एक्जाम्पल यूज किया करो तुमें लिखना है वह अपनी राइटिंग में लिख लो डेफनेशन पढ़ना है बडेफनेशन तुम टेक्स्ट्बुक का ही लिख होगे लिक्षा, क्या लिखा है इसारिसमस आप sum when the ligand has two different donor atoms वही बात वहना, ligand has what two different atoms तो में दुह को Dalisativeばफनेशन शुए बड़ो this is a homoleptic or what heteroleptic बद चाहिए यह homoleptic होगा कि hetro 5 ammonia का है और NO2 है हाँ या ना राइट बद बगल में ही वापस से एक molecular फोर्ट को ना दिया है उसमें भी ammonia 5 है बट इस बार रोट bracket में ONO लिखा है क्या लिखा है ONO मतलब NO2 वाला N-bonded और ONO वाला O-bonded नाइट्राइट अडवाट नाइट्रो यस और नो बाट तो एक ही यह दोनों का molecular what is ISO मा से अगर आप देखो कि तो दोनों का molecular formula same निकलेगा बट है ना तो structural formula क्या होगा different आया ना बट अब इसके अगर यहां पर मेरे पस मैंटल है और यह मुनिया फार्च लिखेंट है तो यह अलग अचेश्मेंट में एक N है तो एक O है this is what link is आईसो मैंस समझा क्या चांट यह next Ion-idgason spear अगर यहां पर मेरे पास मेटल है और यहां पांच लेगे और एक क्या है और एक बियार यहां पर इसमें बताओ कौन सा है और यहां यहां और तो यह राद 만들어 कौनें किस्का यह इसका और यह इसका लिगन क्या होगा बाहर यह तो यह बाहर होते हैं यह क्या बन जाएगा CO और ammoni-yakya होगा? 5 और यहां पर क्या हो जारे भी यहां हो। क्या है यह समझ में आया? इस is called IonIgesson-Sphe देखो बुक से ही तुम्हें डेफिरेशन याद करना है मैं पहले बता रहा हूं जैसे पहले भी बता रहाता हूँ हो हमोलेटिक हेट्रोलेटिक कटाइनिक अनाइनिक नीट्रल विद एक्जामपल टेक्स्ट्बुक के ही पॉइंट को अच्छे से याद कर लो उसी तरह से यह यादा कर ना लिंकेज आईसोमर यह आईओन आईसोमर बट इसके साथ डेफनेशन और डेफनेशन के साथ एक एक्जामपल तो भाई आईसोमरियसम में क्या हुआ दूनों का Molecular formula सेम हुआ और यह दो अलगलग structure बने बस खली क्या हुआ अंदर बहर का ions और ligand में क्या हुआ changes देखने को बिखना बट do Mechanic autolum तो सेम है ना भाई इसमें भी CO ए इसमें भी CO है अब इसी में ध्यान देना बच्चा यह फोरत वाला solvate isomer इसको hydrate isomer भी बोले solvate hydrate similar similar किसके जैसा ionization के जैसा kis के जैसा ionization के जैसे जैसे यहाँ पे ions का और ligand का क्या हो रहा था आया ना, इसमें क्या होगा water molecule, क्या होगा water, solvent मतलब यहां पर hydrate, hydrate मतलब water, water देखो यहां पर यह तुम देख रहो यह पहला example, CR लिका है, H2O6 है, और CL किता है, तीन है, अब मुझे अगर एक CL इस complex के अंदर लेने क्या आना है, काया पर CR है, और यह क्या है, H2O6 है, मैं H2O को 5 लोंगा, और CL क्या करूँगा, अंदर, बट एक CL, यहां पर बाहर किता बच जाएगा CL, दो, और एक water को यहां पर क्या करूँगा, मैं, balance करूँगा, क्या यह समझ में आया है, बच्चा, है ना, खंचन, समझा की नहीं बच्चा, एदेखो यह, यह, एदेखो बच्च है, और यहां पर क्या है, CL3, यह A है, और यह B, बच्चू, अब मुझा बता आओ, CR, CR, सेम, S2O 6, S2O 5, इदर, और 1, S2O 6, 6 हो गया, यह, फिर यहां पर CL3, यहां पर CL2, और 1, क्या हो गया, 3, दोनों का molecular formula सेम है, अब यहां पर देखो पहले वाले में, और दूसरे वाले में देखो, क्या comparison दिख रहा है, कि यहां से हमने एक solvate है, hydrate है, मैंने एक water क्या किया, बाहर, बाहर किया, एक शेंस, आइंस के साथ, तो वाटर बाहर गया, उसका आइंस अंदर आ गया, क्यों भई, क्यों भई, कॉडिनेसर नमबर 6 तो करना पड़ेगा ना, बालेंस, है तो यहां पे water molecule 6 में से बाहर चला गया, तो बचेगा गीता 5, तो बाहर में से CLA क्या हो गया, अंदर इंटर कर गया, तो 5 और 6 और यह तो 6 ही है, इसका coordination number 6 है, इसका भी क्या हो गया, अच्छी है, क्या यह समझ में आए सभी को, तो यहां पे बिगे को सिमिलर वित, वही ड क्या क्या एका यह शेब हो और इट कर देंव, right, X, और इन कारीनल प्रों रोडीन से शोड ि गंश note और वाटर क्या होता है? वाटर क्या होता है? वाटर क्या होता है? चलो बचा एक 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 जामपल Coordination Isomer Coordination यह पेपर में आभी चुका है One Mark के Question में आया था लिसें में 2022 या 23 में जुलाई या मार्च में देख लेना तुम तेक्या ना मैंने पेपर बेज़ा है पता है कुन से वाले? यह में राइट? यहां पे देखो बच्चा Coordination Isomer क्या ही यह Coordination Isomer तो यहां पे देखो यह Squire Brickett यह क्या है बच्चा? यह देखो Coordination क्या है बच्चा? यह देखो यह यह Example देख रहे हो राइट? एक कताई निक है Co. के साथ Ammonia है और पिर CR के साथ भी क्या है? Cyanide क्या है? Cyanide अब तुम दूसरे वाले में देखोगे तो Co. के जहां पे Co. के साथ Ammonia है तो इस बार यह Ammonia है ना यहां पे डाल दो और यह Cyanide यहां पे डाल दो तो देखो Co. के साथ क्या चला गया बच्चा? Co. के साथ क्या आ गया? Cyanide और CR के साथ क्या आ गया? Ammonia आया ना तो भाई यह दोनों के दोनों किसमे present में रहेंगे यह दोनों के दोनों complex है ना Co. कोडिनेशन आइसोमर सूज Interchange of क्या? Interchange of ligands Right? Between Cateinic and Anionic Spear तो मतलब इसके अंदर हम किसको actions कर रहे हैं? Interchange किसको कर रहे हैं? Ligands Right? हाँ या ना तो Cateinic और Anionic के बीच में क्या कर रहे हैं? Interchange कर रहे हैं किसका? Interchange कर रहे हैं Okay बच्चा Next Part है हम पढ़ेंगे Crystal Field Theory Crystal Field Okay अब ध्यान दे रहा है यह बहुत Important Concept है Right? यहाँ पे JC की Metal और Ligand देखो Degenerate वर्ड एक मिलेगा Degenerate क्या बहुना मिले? Degenerate Right? और इसके अंदर Metal है और Metal के साथ मिलने को गोना आएगा Ligand Right? अब इसी के अंदर हम Splitting देखेंगे वो दो पार्ट में क्या हो जाएगा? Divide हो जाएगा जैसे कि मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ यह देख रहे हो तुँ यहाँ पे यह D मतलब यह कितने 5 Orbital है न? X, Z बोलो यह Z, X भी चलेगा बात एक ही है और फिर बात में 2 D X square minus Y square और यह D Z square क्या यह तुमने पढ़ा है Structure of Atom में? आयना इलन न पढ़ा है न बच्चा यह Yes or No? यह D Orbital का आयना Right? तो बच्चा D X Y, D Y Z and D X Z Right? और D X square minus Y square और यह D Z अब देखो यह जो Degenerate वर्ड में ने बता है न वो Degenerate, Non-Degenerate में चला जाता है कब जाता है? जब Metal को Ligand अप्रोच करता है Right? अब Metal के पास भी तो Electron होता है और Ligand भी लेके किया आता है Electron है तो Electron, Electron मिलके क्या हो जाता है? रिपल्स क्या हो जाता है? रिपल्स और वहीं पर Splitting क्या हो जाती है? हो जाती है Right? Split हो जाता है यह पाच अर्बाइटल तुम देखोगे ना 1, 2, 3, 4, 5 यह Split होगे दो पार्ट में डिवाइड हो गया नीचे वाला देखो यह T2 G set हो गया और उपर वाला क्या हो गया? E G set तो नीचे देखो तीन ओर्बाइटल नीचे आ गया हूँ D X Y, D Y Z, D X Z और उपर गया X square minus Y square और D Z square समझ नहीं में इनी बाद? हाँ यार ना? Yes हो नो बचा तो यहां पर यह दो पार्ट में डिवाइड हो गया इसके उपर हम आप आपस से आता हूं back तो पहले तो यहां पर देखो लिखा है इस पॉइंट को हम डिट करेंगे यही देखो यहां पर The ligands are treated as a point charges The interaction between metal, iron and ligand is purely electrostatic and there are no orbital interaction between metal and ligands पहला point है यह, पहला point यह लिखोगे अगर crystal field 3D आया दूसरा point यहां पर लिखोगे यही जो मैंना भी बताया right dx minus y square x square minus y square dz square x y y z or z x आया ना, वो लिखदो तो यह को लिखा है in isolated Yes, yes, metal iron the 5D orbital why have the same energy and they are what? degenerate degenerate, same energy अब लिखा है third second point when ligands approach the metal iron एदेखो, ligands हमने देखो balance bond 30 किये तो उसमें भी ligands दो टाइप के थे एक, एक, एक strong field ligand और एक weak field ligand एक strong field ligand था और एक weak field ligand फिर उसमें भी low spin और high spin हो रहा था इसमें low spin हुआ था strong field ligand strong field ligand में हुआ था low spin आया ना और यहां पे क्या हुआ था बच्चा high spin high spin आया ना तो pairing of electron कहां पे हुआ था बच्चा high spin में कि low spin में high spin में low spin pairing of electron किसमें हुआ था बच्चा low spin pairing low में हुआ था strong field ligand में pairing होता है और यहां पे no pair, आया ना, क्या यह बात वापस से याद आ गया है, इसका भी एक था ना order, देखो यहां पे order देख रहे हैं यहां पे, IE, BR, CL, है ना, sulpher, fluorine, OH, oxalato, यह सब दिया है, sulpite, है ना, पिल, water, NCS, isothiocyanide, EDTA, ethylene diamine ammonia, ethylene diamine cyanide and what, carbon, आया ना, यह सोनो बच्चा, यह थोड़ा सा change किया है, अगर वही NCRT में भी जाओगे, तो थोड़ा सा उसमें changes देखने को मिलेगा, तो यहां पे बच्चा, तुम देख रहा हूं ना, यहां पे water को देखो, water को, किसको देखो यहां पे, यह water दिख रहा है, water के नीचे वाला जो series है ना, C और N से सुरू हो रहा है, ligands, किस से सुरू हो रहा है, C और N से, देखो ना, CO में भी C है, cyanide में भी C है, right, ammonia में N है, EDTA में भी क्या है, N है, हाँ यह ना, और यहां पे NCS में भी क्या है, N है, जो ligand N से और C से strong ligand, right, और बाकी देखो, I, B, R, C, L, S, F, O, H, A, सब क्या है, weak-filled ligand, क्या है, weak-filled ligand, तो बच्चा, देखो यह point लिखा हो है, देखो यहां पे, right, strong-filled ligands are those in which donor atoms, carbon, nitrogen and phosphorus, so, C, R, N, C, C, O, ammonia, EDTA, and E, N, ethyl, diamine, are considered to be what, strong ligand, and they cause, large splitting of what, D, orbitals, and pairing of electron is what, favor, क्या point लिखा है, जहां पे strong-filled ligand होगा, तो वहां पे क्या होगा, larger splitting of D, orbital, और जहां पे weak होगा, तो वहां पे splitting क्या होगा, उतना larger, ανα, high and high, now, तो यहां पे भी a point, flurine, doline, bromine, in case of this ligand, तो delta U parameter is what, smaller compared to the what, energy required for what, 파aring of electron, तो partial ligand, तो पेरिंग कहा होगा होगा होगा, strong-filled ligand, और weak-filled ligand में, पेरिंग, नहीं होगा, क्या यह point सभी को clear हُगा, क्या यह point सभी को clear हुगा, हाल याना बचसा, right, अब यहां पे देखो, crystal field, usually यह point बहुत important है, when ligand approach the metal iron, when ligand approach the metal iron, right, they create crystal field, they create what, crystal field, around the metal iron, if it were symmetrical, दो पाठे, एक symmetrical और एक on symmetrical, right, तो वहां पे, अगर, metal iron, they create crystal field, around the metal iron, तो वहां पे, अगर, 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 वही, unsymmetrical हो गया, तो तुरंट क्या हो जाएगा, split हो जाएगा, क्या हो जाएगा, और split हो के, वो दो पार्ट में, divided हो जाएगा, T to Z and E Z, क्या यह पार्ट क्लियर है सभी को, और यहां पे देखो, य point important, ligands in octahedral, in octahedral, in octahedral, धान देना, in octahedral complexes, मैं देखोगे तो ligand approach the metal iron, ligand approach the metal iron, along the X, Y, Z axis, तहां से भई, along the X, Y, Z, octahedral में कहां से, along the axis, दो चीजे होते हैं, एक between the axis, और एक होता है, along the axis, अगर along the axis, अगर along the axis आया, तो octahedral की splitting हो, between the axis आया, ligand के electron, तो वो क्या होगा, tetra idol होगा, क्या होगा, tetra idol, तो वापस से repeat करो, अगर ligand का electron, along the axis आया है, metal को approach कर रहा है, तो वो splitting किसके अंदर होगा, octahedral, और between the axis आया, तो वो किसमें होगा, tetra idol, समझ में आया बचा, चलो next, तो यहां तो पे doubt नहीं हो तो देखों, यहां पे यह 5 और वाइटल है, तो यह 2 set में क्या हो गया, divide हो गया, तो यहां पे देखोंगे, यह 3 orbital नीचे आगे, और 2 orbital कहां पे आगे, उपर, है ना, अब उपर गया, तो उपर गया, तो तो टोटल और वाइटल कितना है, बचा? 5 है ना, तो उपर गया 2, तो बचा कितना 3 by 5 अगर इसको डिवाइट करोगे तो इसका क्या आएगा वायू 0.6 और यहाँ पे नीचे गया 3 और बैटल तोटल कितना है 5 आया ना तो बचा कितना 2 और इसको हम डिवाइट करेगे तो यह क्या हो जाएगा इसको डेल्टा ओ से भी रिप्रेजेंट करते हैं यह ओ क्या रिप्रेजन कर रहा है? अफटा है अब यहाँ पे देखो बचा लिखा है इन इजी, the higher energy set of orbital, उपर वाला क्या है, higher energy, और जो नीचे वाला है, वहाँ पर क्या है, lower energy set of orbital, वही, तो lower वाला dxy, yz और dxz, यह क्या है, xy, yz, and xz, और उपर वाला क्या है, x square minus y square, और dz square, लिखने की जूरत है तो यहाँ पर point लिखा हुआ है, delta हो या तो 10dq, बात एक ही हुआ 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 ही, right, the energy separation between two levels, यह energy is separate हुआ हाँ, तो easy orbitals are repelled by an amount of what, 0.6, किया न, तो कितने amount से हो, कितने energies ते repel हो रहा है, 0.6, और नीचे वाला, 0.4, और यह t to z orbital, यह repel हो रहा है, right, यहाँ पर electron बढ़ रहा है, density बढ़ रहा है, तो यहाँ पर क्या होगा, it experiences, it experiences what, repulsion, क्या experience करेगा, repulsion, और यह हीचे वाला क्या हो रहा है, stabilized by the what, extent of what, 0.4, delta, इतना भी point लिख दोगे तो काफी है, तो देखो यहाँ पर लिखा है, with closer approach of what ligands, along the axis, w, d100, w मतलब दो, और triply 3, यह triply क्या हो गया, d100 वाला, यह t to z, आया न, और रुपलों वाला क्या हो गया, easy, त y square and dz square, orbital, experiences, what, larger repulsion, than the what, triply degenerate, बस, इतना इसके अंदर काफी है, इतना point लिखोगे, पस, समझ रहो ना, समझ में आया न, crystal field, यह डागरम डरौ करना जरूरी है, यह डरौ करना है, अब इसके example दोगा, अब यह र्याद अठ्रेना, यह हो गया, octahedral का splitting, अब मैंने बोला था along the axis आया, ligand का electron, तो along the axis, octahedral, between the axis, तो कुछ, कुछ नहीं, सब कुछ थारी, सब कुछ agities होगा, यह तीन orbital है न, उपर जाएगा, और वो दो है न, बस, यह changes देखना है, यह तीन उपर, और दो, नीचे, देखा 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 हो, तुम देखरे हैं यह यह वाला, यह देख देखो जहां से, तो उपर देखो टीन डायस देख रहा है, तुमारे को, यह उपर तीन गया, और इसके नीचे देख रहा है, टीटू जी तीन इधर है, और इजी इसका कहां नीचे है, और उसका इजी कहा है, तो octahedral में, जो, x square minus y square, और dz square, वो उपर रहेगा, easy, right, और tetra Okay, चल, अब इस कहानी में, बचाहिए यह देख रहे हैं, तुम लोग यह blue box को, ध्यान से देखो, यह blue box देख रहा है, अब मेरे पास, ध्यान देना, यह एक, बता इसमें कौन T2G और कौन easy, नीचे और T2G, उपर लगा easy, यह T2G है, और यह easy, right, अब इंटरंस में आएंगे तो, और पीस के अलवला, concept देखेंगे, वो भी मैं खर रहा हूंगा, अभी फिलाल तो मैं खाली board cover कर रहा हूं, right, ध्यान देना बच्छा, अब मेरे पास, अगर D1 का एक electron है, D1, मतलब एक complex है, complex है, हमने metal का charge निकला, जैसे की example पर दिखा देता हूं, यह K4 है, Fe, Cn6, कोई बताएगा, इसके अंदर D का electron कितना present आएगा, K4, Fe, Cn6, इसमें D का electron कितना आएगा, सबसे पहले D का अगर electron निकलना तो इस complex में क्या करो, Oxidation number निकलेंगे, PV, निकलो क्या आएगा, यह 4 है, और है minus 6 है, plus 2 आगया, फिर F का electronic configuration लिखो, क्या लिखोगे, F E का, F E का, atomic number 26, लिखोगे, AR, 34, 2, और यह क्या होगा, अच्छे, अब एफिक पे कितना चाल जाया, यह plus 4 है ना, और यह minus 6 है, तो यह total value क्या हैगा, 2, 2 plus डाल दो, AR, 3D6, 4S0, अब बताओ, D का value क्या है, 6, समझना आया, ऐसे complex से हम निकालेंगे, 2, 3, 4, जो भी निकलेगा, अगर एक आया, अगर एक आया, तो पहला electron कहां पे फिल करोगे, यहां पे, पहला electron कहां पे फिल करोगे, यहां पे, राइट, यह सो नो बच्छा, आया ना, राइट, अगर दो आया, पहला आया, तो कोई problem नहीं है, दूसरा अगर फिल करना है, तो भी कोई problem नहीं, यह दूसरा इस पार्ट भी कोई problem नहीं है, वहीं नीचे ही जाएगा ना, आया ना, दी वन, दी तू, दी थरी में कोई changes, चाहे strong field ligand हो, चाहे weak field ligand हो, समझ रहे हो, अब असली कहानी तो सुरू होगी, दी फोर से, राइट, इसमें calculations पार्ट भी आता है, बट वो नहीं है, वो entrance में है, ए दे को, यह दी फोर मैंने फिल किया, बताओ यह weak field ligand होगा क्या strong field ligand, strong, weak field, एक, दो, तीन, और चाहर चोथा वहाँ पर यूज़ किया, मेरे पास यह डी फोर है ना, मैंने यह weak field ligand के लिए यूज़ किया, weak field ligand रहेगा, तो चाहर इलेक्ट्रोन फिल करोगे, तो पहला, दूसरा, तीसरा, और इधर, चोथा, समझ मैंना था, बट जैससे ही यह दीर पोर का इलेक्ट्रोन मुझे फिल करना है, like strong field ligand, समझ रहे हो, हाँ या ना, उनका पता है क्या होगा, बच्चा, क्या होगा, अब मैं strong कर रहा हूँ, यह हो गया, weak field ligand में, एक, दो, तीन, और यह चाहर हुआ, हाँ या ना, अब strong field ligand में, एक, दो, तीन, चाहर बने, पेरी, समझ गये है, हाँ या ना, और अगर 5 आया, तो weak field ligand है, तो 1, 2, 3, 5, यह समझा ना, डी 5, 4 समझा ना, चला, अब एक काम करते हैं, अब question करते हैं, दिक्षा से, यहां पे गांदो, बच्चा, weak field ligand, weak field ligand, d5, 5 electron है, उन्हें तुम्हें बाटना है, 5 electron, दूसरा, तीसरा, देखा न, कितना असान है, बता दिया तुमने, 4 और यह है, 5 आज, समझ गये, हाँ ना, राइट, अब एक काम करते हैं, अब यहां पे इस बार, स्टॉंग फिल्ड लेंगे, स्टॉंग फिल्ड लेंगे, तो क्या होगा बच्चा, 4 और, समझ दार होगे तुम लोग, हाँ या ना, समझ में आया, अब आगी जानी, जो ते क्या, d6, d6 समझ गये, weak field ligand, हाँ, यह भी कर देता हूँ, इस बार, दिक्षा बता किस से question करूं में, किस से करूं, बोलो, किस से करूं question बता, अंजली से, चलो, अंजली से, डान, यहां पे डान दो, येस, अंजली, यहां पे, चलो, अंजली, ध्यांद बचा, यहां पे हमारे पास six, weak field ligand, तो सब में एक, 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 सब में, तीन हो गया, चार हो गया, पाच हो गया, ए अंजली, अब बताओ, कहां पे आण करूं ये, अगला वारे electron, कहा जाएगा बचा, एक, दो, तीन, चार, पांच, तो six वारा कहा जाएगा, उपर की नीचे, नीचे, डेरिंग हो जाएगा, समझ गे, आया ना, और अगर यही, strong field ligand है, क्या है, strong, strong, strong field ligand है, तो एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच, समझ में आया, ये, दो question हो जाया, मजा आजाएगा, ये still field splitting energy, दो question है, तुम्हारे सामए, एक, पहला ये है, चलो, इससे solve करके दिखाओ, इसका answer बताओ, मुझे, क्या आएगा, और, चलो, ये पहले complete करो, इसी को पहले complete करो, ये question, नेट में आया हुआ, question है, 2022 मे, चलो, कौन देना चाहेगा, answer, first का, first का, first का first, तुपी second का देख लो, क्या है, इसका options भी मैंनो नहीं रखा, बस match the column करेंगा, ठीक है, फर्स का, अगर फर्स है, तो ठीक है, चलो, फिर, second का बता, second का, solve करो, बचा, मैंने देखो, कुछ सिखाया है, तुम्हे, मैं हिंद दे रहा हूँ, ये देखो, ये देखो, ये concept पे, ये दिमाग लगाओ जरह यहां पे, उसमें देखो, complex मेई, लिगेंड सुम्हेरा strong है, तो क्या करोगे, और weak होगा तो क्या करो, ये concept लगाना है, ध्यान में रखना, strong पेंड लिगेंड है तो pairing कहाँ पे होगा, पहले किसको फील करोगे और वीके तो कहां पर क्या करोगे उसके एक्कॉर्डिंग निकारना तो जल्द बाजी ना करो बच्चा मैंने हिंट दे दिया है अब बताओ F.E.C.N पहले का आप क्या है गांसर फर्स्ट का फोर्ट सबास कैसे बता सकते हो बच्चा मुझे क्योंकि पहले F.E.C.N अगर में चार्ज निकारना तो F.E.C.N पहले के प्रस्ट रहा है चलो इसका प्रस्ट रहा है F.E.C.N अब यहां पर सतीन इलेक्टोन उड़ा दो F.E.C.N पहले यहां पर क्या होगा बच्चा? A.R. और 3D क्या होगा? F.E.C.N अब D में तोटल कितने इलेक्टोन है पाँच? प्लिम आफ इलेक्टोन कैसे करोगे? T.E.C.N और E.C.N यहां पर पहला इलेक्टोन दूसरा, तीसरा, C.N क्या है? इसका पर इलेक्टोन कितना है? एक तो B.E.C.N मतलब B.E.C.N मतलब number of unpaid electron उसका formula क्या है? N.E.C.N प्लस 2. याद है न? 1 का वैलू 1 पॉइंट? C.E.C.N तो अब तुम्हारे को समझना है बच्छा? आ या न? अब इसको हमने इसके साथ मिला दिए. अब चलो बताओ second किसके साथ मिलेगा? N.E.C.N काहानी आईगी वाटर वीकभिल लिगन है तो पहर इसके अंदर क्या होगा? इलेक्ट्रॉन कैसे बिल करेंगे? वीकभिल लिगन है न? एफ इप पे भी चार्ज होाई आएगा न तरी प्रस्स सब कुछ काहानी वही रही रहगा 5 इलेक्ट्रउन होगा बट वाटर तो पाइला एलेक्ट्रोन दूसरा थीसरा फॉर फाइफ विक्विड लेक्ट्रोन होने कर जैसे पांच तो पांच अगर डालो कि तो पांच का वैल्यू ही पांच पाइट पॉइंट यह इसके साथ मिल गया समझा क्या सब्सक्राइब यह तो ठाड़ एक्व अपर दो प्लाग चार्ज हैं तो इसमें क्या एगा रिक वैल्यू क्या एक अग्या है फॉद दणिक्क्राइब बहुत और यह क्या चार्ज क्या निकलेगा तो बाल तो यह से दो उडाओ तो यह क्या होगा यह 3D6 ही रहेगा आया ना आपके बोल बीगिलेगें थो छे रेक्ट्रों एं क्या करेंगे से के लिए one two one two one क्या एक था इसका थिया हो गया जिरो झि ऑन two three we click with फिल लेगा तो number of hundred electron चार के लिए फॉर पॉर पॉर पॉरिंट यह निए 2022 वे वर्शन पुछाया 2022 अर पर बनी वनी फॉर्टीकुमें पूचाया थे यह ना वचा दो हैसे यह कौन सब समझ महाई फिस्टल विल का यह यह कहानी में इसमें यह द्रस किया है चलो है कोशन और रहा हूं वैसे ही मिलता जूलता है यहां पर क्लियर टू क्लियर लिखके दिया है टी टू जी इजी आया ना यह भी पी वाई क्यू पॉर्शन है बता इसका अंसर क्या होगा क्या है यहां पुछा खुछा होगा पॉच्छन हूं और बोजो था ना ट्वेंडी ट्वेंडी वान में पुछाओ नीट में ही कुछा है ट्वेंडी वान और यह ना इंदी तड़ आएगा देखो ना करेक्ट के फोर है न एफी सी और सिक्स है न बच्चू क्या आएगा फोर यहां पर प्लस पोर हो गया और माइनस इक्स चार्ज क्या आएगा एफी पर एफी का उक्स रेस्टेट क्या आएगा प्रेडी 6, 4S2, आया ना, और फिर एफी के उपर कितना चार्च, दो, और AR, 4S, 0, अब यहां पर यह Cn क्या है, स्टॉंग फिर लेगेंड है, तो फ़री 3, 1, 2, 3, और यह 2, T2Z, easy, T2Z किसको बोलते है, तीन वाले को, और easy यह है, आया ना, चोले एलेक्ट्रों को फिल करते हैं, तो 6 है ना, 1, 2, 3, 4, 5, 6, तो T2Z में कितने एलेक्ट्रों ने 6, और easy क्या है, खाली है, पहेंतर क्या होगा, समझ में हैं बच्चा, राइट, चलो, last part is काली का, राइट, application of coordination का, important है बच्चा, घ्रम में रखना, आ चुका ऐसे question, देख रहो यहां पे, in biology, राइट, तो यहां पे तुम देखोगे, chlorophyll, present in plant, is a complex of what, Mg, magnesium, आया ना, यह, देखो Mg कुछ में आया भी है question, ठीके, फिर, hemoglobin present in blood is a complex of, हाया, समझ गे, हाया ना, तो यह पहला point, अगर exam में आया तो तो तुम्हें सीधा-सीधा लिखना है, second point in medicine, तो platinum complex, C is a platin, is used in the treatment of, right, anti-cancer drug, पढ़े देखना हमने, हाया ना, और irriti is used for the treatment of what, lead poisoning, और उसी तरह से hardness of water, जिसमें calcium or magnesium present होता है, तो यह as block में भी हमने 11 में पढ़ा है, right, यह hardness को, यह hardness of water में से क्या करता है, यह remove करता है, right, इथिलिन, डायमाइन, tetra, acetate, right, again, in electroplating, तो यह भी तुम पढ़ लेना, तो यह कहानी हमारी देन हो गई, ठीक है ना, समझ रहे हो ना, okay, तो, को doubt है किसी को, no doubt, बचा, right, एक दो, valence bond theory का limitations तो मूँ उसमें पढ़ लेगा, ठीक है, ना, बुक में दिया हुआ है, limitations, और, वहाँ पे देखो, मैंने valence bond theory का, जो भी मैंने hybridization mixing सब करके दिखाया, उसका theoretical part भी है, page number something, 200, देखो, जड़ा 200, 200 page, check कर वचा, 200, 200, one, yes, 200, one, और 200 से तुम्हें ये थोड़ा थेड़ी भी read कर लेना, और वहाँ पे stability भी है, factors भी है, तो वह भी जड़ा देख लेना, right, stability भी matter करता है कि इसके उपर legend के उपर, कि strong field legend है कि weak field legend, strong है, तो जिसे basicity हमने पढ़ा था, तो ये point में भी सब ऐसे questions तुम्हारे को मिलेगा, थोड़े, वह theoretical part है, तो उसको cover up कर लेना, तो ये chapter, finish हो चुका है, right, thank you बच्चा, अपना धाया रखना, bye-bye,